हेलो गाइस, तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ वेज कबाब रोल की रेसिपी। सो इस एकदम टेस्टी एंड इजी सी रेसिपी को आगे देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, साथ ही मुझे फॉलो ज़रूर करना इंस्टाग्राम पे भी एज जयपुरी चटोरी। सो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई में ऑयल हीट कर लिया था, उसमें ऐड करी हूँ आधा कटा हुआ टमाटर, थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्ची यानी ग्रीन चिली, साथ में थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर यानी रेड चिली पाउडर और थोड़ा सा हल्दी पाउडर यानी टर्मरिक पाउडर, थोड़ा सा अमचूर पाउडर, नमक यानी सॉल्ट, एक चौथाई चम्मच से भी कम पाव भाजी मसाला। बस अब इन सबको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और साथ ही मैश कर देना है। जब ये मैश हो जाए तो उसमें हम ऐड करेंगे बॉयल और मैश किया हुआ आलू यानी पटेटो, और इसे भी हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। और एक से दो मिनट के बाद ये जब अच्छे से रोस्ट हो जाए तब हमारा मसाला बन के रेडी हो चुका है। और लास्ट में इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और फिर गैस की फ्लेम ऑफ करके इसे निकाल के रख देंगे। अब रोल बनाने के लिए सिंपली हमने मैदे का आटा गूँथ के रख लिया था और फिर इसकी ले ली है एक लोई और जिस तरीके से हम रोटी बेलते हैं उसी तरीके से इसे बेल लेंगे यानी रोल आउट कर देंगे। जब एक बार अच्छे से रोल आउट हो जाए तब इसे स्प्रेड करेंगे थोड़ा सा ऑयल यानी तेल, और फिर ऑयल लगाने के बाद इसकी लंबी लंबी स्ट्रिप्स बना लेंगे नाइफ़ से। तो हमें कुछ इस तरीके से इसे नाइफ़ से कट करना है और जब ये कट हो जाए तब हम एक के ऊपर एक इस स्ट्रिप को फोल्ड करते जाएंगे। और इसी तरीके से सारी स्ट्रिप हमने फोल्ड कर दी है। अब इसके बाद हमें बेलन की हेल्प से इसे दोबारा से बेल लेना है यानी रोल आउट कर देना है, लेकिन हल्के हाथ से ही। और आप इसे ऐसा इसलिए किया है ताकि इसमें हल्के हल्के लच्छे बन जाए। अगर आप इसे स्किप करना चाहें तो सिंपली रोटी बनाकर भी सेक सकते हैं। अब जिस तरीके से हम नॉर्मली रोटी सेकते हैं ठीक उसी तरीके से इसे सेकना होगा। और बस बीच में हमें ऑयल लगा देना है दोनों तरफ से। आप चाहें तो ऑयल की जगह बटर भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको इसे ऑन the spot सर्व करना है तो ही इसे अच्छे से पूरी तरह से सेकिए, अदरवाइज़ आप इसे ऑयलिंग और बाकी कम्प्लीटली सेकना तभी कर सकते हैं जब आप इसे सर्व कर रहे हैं। इसका मतलब अगर आप रख रहे हैं तो इसे हाफ रोस्ट ही करना है विदाउट ऑयल। और इसके साथ ही जो हमने मसाला आलू का बना के रखा था उसकी हमने छोटी सी टिकिया शेप बना दी है। और इस तरीके से जब रोटी कम्प्लीटली सिकने वाली होगी उसे ठीक पहले से तवा पे रख दिया है ताकि ये भी अच्छे से रोस्ट हो जाए। और इस पर भी ऑयल लगाया है ताकि ये चिपक ना जाए।
तो अब हमारी रोटी यानी रोल का बेस और टिकिया दोनों अच्छे से रोस्ट हो चुकी है। हम इन्हें तवे से हटा देंगे। अब सिंपली हमें स्प्रेड करनी होगी सबसे पहले इस पर हरी चटनी जो कि बनाई है अदरक, हरा धनिया, हरी मिर्ची और नींबू से। अब इसके ऊपर हम रख रहे हैं हमारे वेज कबाब जो हमने टिकिया के शेप में बनाए थे। और उसके ऊपर मैं स्प्रेड कर रही हूँ थोड़ी सी चिली गार्लिक डिप। अगर आप चाहें तो इसकी जगह शेजवान सॉस या फिर लहसुन की चटनी भी डाल सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। फिर इस पर स्प्रेड करेंगे लंबे कटे हुए प्याज यानी प्याज के लच्छे। फिर ऐड किया है कटा हुआ हरा धनिया और लास्ट में डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर। और सिंपली से कर देना है हमें रोल की तरफ फोल्ड। आप यहाँ पे एक टिश्यू पेपर भी यूज़ कर सकते हैं। और इसी के साथ बनके रेडी हो चुका है हमारा veg roll kebab. I hope you enjoyed my today's recipe and thanks for watching my video.